आइए फिर से एक बार स्वागत है। मेरा नाम है Dr. Deepak Kelkar. मैं मनोविकार, सेक्स रोग, सम्मोहन तथा व्यसन मुक्ति तज्ञ हूँ। महाराष्ट्र में अकोला में प्रैक्टिस करता हूँ। हमारे यहाँ दो हॉस्पिटल है। एक हॉस्पिटल में हम रिलेटिव्स के साथ में पेशेंट लोगों को भर्ती करते हैं, दूसरे हॉस्पिटल रिलेटिव के अलावा पेशेंट लोगों को भर्ती करते हैं। सबके लिए मानसिक स्वास्थ्य और व्यसन मुक्त भारत ये हमारा संकल्प है और इसके लिए हम काम करते हैं। आज मैं एक पेशेंट स्टडी आपको बताने वाला हूँ। पेशेंट की स्टडी है कि जिसमें यह लड़का जो था, करीब करीब 22-23 साल का लड़का, उसके पिताजी ने उसको लाया। एक बार उसने कैनाबिस लिया, भांग, दोस्तों के साथ में, दोस्तों का प्रेशर, और उसमें एक बार ले लिया। और एक बार लेने के बाद में उसको ऐसे कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ आंखों के सामने दिखने लगा, हेलुसिनेशंस होने लगे, कुछ तो भी आवाज़ें आने लगी, पागल जैसा करने लगा। और उसको घर पे दोस्तों ने लाके छोड़ दिया। 2 दिन में वो अच्छा हो गया, क्वाइट हो गया। मगर तब से इंजीनियरिंग जाना, जो कॉलेज में थर्ड ईयर में पढ़ रहा था, जाना ही बंद कर दिया। इंजीनियरिंग कॉलेज में कभी जाना कभी जाना नहीं, कभी जल्दी निकल आना, नहीं मुझे मूड नहीं है, मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, मुझे टीचर मेरे अच्छे लगते नहीं है, नहीं मेरे को इंजीनियरिंग करना ही नहीं है, ऐसे कुछ ना कुछ बहाने देना और चले आना जल्दी, या जाना ही नहीं कॉलेज में। धीरे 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 पिछले 6-8 महीने से वो बढ़ते बढ़ते गया। अभी यहाँ तक आ गया कि अभी वो घर के बाहर निकलता नहीं, चुपचाप घर में बैठे रहता है। कभी व्हाट्सएप पे लोगों को मैसेज भेजेगा, कभी यूट्यूब के जाके ऊपर वीडियो देखेगा, या इंटरनेट पे कोई गेम्स खेलते रहेगा, या टीवी वॉच करेगा। घर में बैठा है, किसको तकलीफ देता नहीं, खाना पीना है और बैठेगा चुपचाप और विचार करते बैठेगा। अभी माता पिता को ये चिंता है कि इसका करना क्या। 8 महीने हो गए वो घटना को जिस दिन उसने भांग लिया था। अभी तब से इसका जो मेंटल प्रॉब्लम चालू हो गया, तब इसका करना क्या, ये पढ़ाई भी नहीं कर रहा है, ये आगे क्या करना उसकी बातचीत नहीं कर रहा है, घर के कुछ काम करता नहीं है, और करना क्या। ये हो सकता है कि मैंने उनको जब तपास लिया तो मैंने बोला ये हो सकता है कि भाई सिंपल schizophrenia हो, which was precipitated by भांग। भांग लिया के बाद में सिंपल schizophrenia हो गया। हो सकता है कि वो कगार पे खड़ा ही था mental illness के, मानसिक बीमारी के, एक निमित्त हो गया कि उसने भांग ले लिया ना, अभी वो मानसिक बीमारी हो गई। तो ऐसा काफ़ी होता है कि बुखार आ जाता है, उसके बाद में मानसिक बीमारी हो जाती है, कुछ भांग ले लिया उसका सेवन कर लिया, या कोई फाइनेंशियल लॉस हो गया, नौकरी चली गई, या ट्रांसफ़र हो गई, या कोई झंझट झगड़ा हो गया, या प्रॉपर्टी मैटर है, या ऐसा कुछ तो भी किसने कुछ बोल दिया, या फिर ब्रेकअप हो गया, ऐसे कुछ ना कुछ रहते हैं कारण कि जिसके वजह से फिर वो एक तरह के मानसिक बीमार वो बन जाते हैं। और ना पूरे पागल है ये लड़का, ना कोई पागल हो गया था, Now normal है। ये बॉर्डर लाइन पर्सनैलिटी डिसऑर्डर भी हो सकता है, ये सिंपल schizophrenia भी हो सकता है, और इनको ट्रीटमेंट देना बहुत कठिन काम हो जाता है हमारे लिए, क्योंकि ऐसा है कि उनको ना कोई दवाई फटाफट काम करती रहती है। काउंसलिंग के लिए हम बोलते हैं कि भाई माँ बाप को काउंसलिंग के लिए उसको लेके आ जाओ, हम काउंसलिंग करेंगे, माँ बाप का काउंसलिंग करेंगे, उसका काउंसलिंग करेंगे, तो वो तैयार रहते नहीं है। नहीं बोले ऐसा कोई ज़रूरत नहीं, हम तो बोलते रहते उसको जो बोलना है। वो लड़का खुद बोलता है कि मुझे तो कुछ नहीं हुआ है, मैं तो ऐसे बैठा हूँ घर पे। तो ऐसे से उनको उनका इलाज करना कठिन हो जाता है। मैंने ये लड़का जो लाया था उसको एंटीसाइकोटिक्स दिया, दवाई दिया, उससे थोड़ा थोड़ा फ़र्क उसको पड़ने लगा था, थोड़ा सा मामूली सा फ़र्क है, थोड़ा सा एक्टिव हो गया ऐसा बोल रहे थे वो। फिर बाद में मैंने बोला भाई अभी ऐसा करते हैं कि हम इलेक्ट्रिक शॉक की ट्रीटमेंट देते कि अभी 6-8 हफ्ते हो गए और 6-8 हफ्ते होने के बावजूद भी ये ठीक नहीं हो रहा है, तभी अब कितने दिन अभी राह देखेंगे, ऑलरेडी 8 महीने आपके हो चुके हैं। तो वो माँ बाप तैयार हो गए, हमने उसको शॉक ट्रीटमेंट दिया। आपको सबको पता ही है कि शॉक ट्रीटमेंट में पेशेंट को मालूम नहीं होता कि अपने को शॉक दे रहे, उसको कुछ दर्द होता नहीं है, कोई डर नहीं है, एकदम सेफ प्रोसेस है। उसको एनेस्थीसिया देते हैं और एनेस्थीसिया देने के बाद में करंट पास करते ब्रेन में, जिससे कि उसको ब्रेन को करंट बैठने से नॉर्मल आदमी हो जाता है, उसकी therapy हो जाती है। तो वो उसको मैंने 6 इलेक्ट्रिक शॉक दिए, वो काफ़ी उसमें से निकल आया बाहर, काफ़ी अच्छा हो गया। और उसमें बाद में फिर बोला कि ठीक है अभी मेरी इच्छा भी हो रही है, धीरे धीरे वो कॉलेज जाने लगा। और अभी उसको मैंने बताया कि भाई कम से कम आपको 1 साल तक दवाई लेनी पड़ेगी एंटीसाइकोटिक की, और ये सिंपल schizophrenia करके वो पूरा मतलब वो लाइन पे मैंने उसको ट्रीट कर दिया और अच्छा हो गया अभी वो। तो ऐसे काफ़ी माँ बाप परेशान रहते हैं, समझता नहीं उनको कि भाई करना क्या, एकदम पागल रहा तो फिर डॉक्टर के पास ले जाएंगे, ये पागल भी नहीं है और फिर घर में बैठे रहता है, तो तुरंत यदि उसका इलाज हो गया तो ये पूरा नॉर्मल हो सकता है। तो हर माँ बाप को ये देखना है, मैं आपको अपील करूँगा कि देखो आपके बच्चे क्या कर रहे हैं, थोड़ा भी उनको कोई ऐसा दिखाई देता है आपको कि भाई थोड़ा उनको प्रॉब्लम है, तुरंत कंसल्टेशन करना ज़रूरी है, ताकि अर्ली कंसल्टेशन उनका हो जाएगा, अर्ली ट्रीटमेंट हो जाएंगे तो वो अपना जीवन अच्छा जी सकेंगे। हमारे यहाँ ऑनलाइन कंसल्टेशन भी करते हैं लोग, हमको ऑनलाइन कॉल करते हैं, हमारे सेवाएं लोग लेते हैं और हम लोगों को ऑनलाइन कंसल्टेशन देके भी उनका इलाज करते रहते हैं। आपको यदि अच्छा लगा वीडियो तो ज़रूर शेयर करो, सब्सक्राइब करो, लाइक करो। Thank you very much.